Hello friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में हम डिस्कस करेंगे एक न्यू पैटर्न cloze test सभी बैंकिंग एग्जाम्स के लिए। और ये cloze test IBPS clerk pre mains और SBI PO pre mains और दूसरे सभी बैंकिंग एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। तो चलिए देखते हैं इस cloze test को। और आगे बढ़ने से पहले यहाँ मैं बताना चाहूँगा कि आप मेरे फ्री ब्लॉग्स और मेरे फ्री आर्टिकल्स भी इस वेबसाइट पर आप पढ़ सकते हैं, examiny dot in. देखिए, cloze test की कुछ आ, कुछ टिप्स मैं यहाँ शेयर करना चाहूँगा आपके साथ कि किस तरीके से आप किसी भी cloze test को विद इन सेकेंड्स आप सॉल्व कर सकते हैं पूरी एक्यूरेसी के साथ। देखिए, ये है बेसिक टिप्स एंड tricks. यदि इनको आप अप्लाई करते हैं रियल लाइफ रियल एग्जाम में और cloze test में, तो किसी भी cloze test को आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। देखिए, एक तो आपको कीवर्ड्स देखना है जो ब्लैंक्स होते हैं। ब्लैंक के लेफ्ट हैंड साइड में और राइट हैंड साइड में या कहीं पर भी आपको कोई भी कीवर्ड मिलता है तो उससे आपको एक फेयर आइडिया लगता है कि ये जो cloze test है ये किस बारे में है और किस कॉन्टेक्स्ट में इसमें बात हो रही है। तो कीवर्ड्स को आपको देखना है। अभी मैं आपको बताऊंगा एक cloze test को सॉल्व करके किस तरीके से आपको कीवर्ड्स को देखना है। प्रपोजिशंस को आपको देखना है। प्रपोजिशंस का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। जैसे यहाँ पर एक ब्लैंक दिया है तो ब्लैंक के लेफ्ट हैंड साइड में यहाँ पर और राइट हैंड साइड में यहाँ पर जो जो प्रपोजिशंस दिए हुए हैं उनके साथ कौन सा वर्ड्स कौन सा वर्ड जुड़ सकता है वो आपको इसमें देखना होता है। कॉन्टेक्स्ट देखना होता है आपको कि किस कॉन्टेक्स्ट में उस पर्टिकुलर पैराग्राफ में बात हो रही है। ग्रामेटिकल कॉन्सेप्ट्स भी कभी-कभी आपको अप्लाई करना होता है। और cloze test के लिए आपकी रीडिंग स्किल्स काफ़ी अच्छी होनी चाहिए और आपका वोकैब पर भी काफ़ी अच्छा कमांड होना चाहिए। और रीडिंग स्किल और वोकैब के लिए आपको डेली न्यूज़पेपर, या तो आप द हिंदू पढ़ें या इंडियन एक्सप्रेस पढ़ें, इस तरह के न्यूज़पेपर को आपको डेली पढ़ना है। और डेली केवल इस तरह से नहीं पढ़ना है कि आप पढ़ते चलेगा और आपको कुछ समझ में नहीं आया, उसको कॉम्प्रीहेंड करते हुए पढ़ना है और वर्ड मीनिंग्स को आपको देखते हुए जाना है। तो ये सारी tricks, इनको आप tricks नहीं कह सकते, ये एक बेसिक गाइडलाइंस है और इन बेसिक गाइडलाइंस को यदि आप अप्लाई करते हैं तो cloze test को आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। देखिए, एक ये cloze test है और सेम इसी तरीके का cloze test आपसे बैंकिंग एग्जाम्स में पूछा जाता है। तो यहाँ से इसको देखते हैं। Every step taken by the BJP government starting from the GST constitution amendment bill with regard to the tax was deeply Chidambaram alleged. अब देखिए, यहाँ पर एक एक सेंटेंस लिखा है चिदम्बरम अलीज्ड, तो यहाँ पर ये एक कीवर्ड है आपके लिए कि चिदम्बरम ने आरोप लगाया। अब चिदम्बरम किस पार्टी से बिलोंग करते हैं, हम सभी को पता है कांग्रेस पार्टी से बिलोंग करते हैं। और ये आरोप जो लगा रहे हैं ऊपर लगा रहे हैं, ये अपोजिट पार्टी के ऊपर लगा रहे हैं, मतलब बीजेपी के ऊपर लगा रहे हैं।
तो इस कॉन्टेक्स्ट में हमें ये पता पड़ रहा है कि इसमें पूरे पूरे पैराग्राफ में जीएसटी के बारे में बात हो रही है और जीएसटी के बारे में चिदम्बरम ने अपने व्यू दिए हैं और वो अपोज कर रहे हैं, वो अलीज कर रहे हैं बीजेपी गवर्नमेंट को कि इसमें कुछ कुछ कमियां हैं, कुछ खामियां हैं। अब यहाँ पर एक कॉमन सेंस ये भी है कि चिदम्बरम जब अपोजिट पार्टी से बिलोंग करते हैं तो वो बीजेपी की पॉलिसी को नॉर्मली प्रेज नहीं करेंगे, उसकी तारीफ वो नहीं करेंगे, क्योंकि अपोजिट पार्टी के जो भी मेंबर्स होते हैं वो दूसरी पार्टी को अपोज करते हैं, उसकी तारीफ नहीं करते। तो इस तरीके से देखिए आप क्या अप्लाई कर रहे हैं। यहाँ पर मैं क्या अप्लाई कर रहा हूँ, यहाँ पर मैं कॉमन सेंस और लॉजिक अप्लाई कर रहा हूँ। अब यहाँ पर देखिए डीपली एक वर्ड दिया है, डीपली एक एडवर्ब है, यानी यहाँ पर आपको एडजेक्टिव चाहिए। देखिए मैंने किस तरीके से अप्लाई किया, किस तरीके से पता लगाया कि यहाँ पर एक एडजेक्टिव वर्ड चाहिए, क्योंकि यहाँ पर एडवर्ब दिया हुआ है डीपली। अब देखिए तीसरा लॉजिक मैं आपको बताऊंगा कि यहाँ पर किस तरह का वर्ड चाहिए। यहाँ पर निगेटिव वर्ड चाहिए, क्योंकि जब कोई व्यक्ति किसी चीज को क्रिटिसाइज करता है तो उसकी जो वर्डिंग्स रहती हैं वो निगेटिव रहती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको आपने आप इन्फर कर सकते हैं, कंक्लूड कर सकते हैं कि यहाँ पर आपको एक निगेटिव वर्ड चाहिए। अब आपको ऑप्शन देखिए, ट्रस्टवर्दी, क्या ट्रस्टवर्दी निगेटिव वर्ड है? बिल्कुल नहीं। क्या वैलिड निगेटिव वर्ड है? बिल्कुल नहीं। प्रिसाइज और सूटेबल निगेटिव वर्ड से नहीं। अप्रोप्रिएट प्रॉपर निगेटिव वर्ड है? नहीं। फ्लॉड और फॉल्टी ये निगेटिव वर्ड है, क्योंकि फॉल्टी का मतलब होता है कि कोई कमी है या जिसमें कोई, कोई खामी है, जिसमें कोई फॉल्ट है, और का मतलब भी उसमें कोई कमी है। इंग्लिश में हम बोलते हैं फ्लॉलेस। फ्लॉलेस का मतलब होता है जो पूरी तरीके से परफेक्ट है, जिसमें किसी भी तरीके की फिजिकल मैकेनिकल कोई भी कमी नहीं है, बोलते हैं फ्लॉलेस। तो फ्लॉड मतलब उसमें कमी है, फॉल्टी और फ्लॉड दोनों सिमिलर वर्ड है। तो यहां पर आपको क्या करना है कि दो वर्ड चूज करना है और दोनों ही वर्ड वहां पर सूटेबली फिट होने चाहिए, ठीक है। सफिशिएंट और इनफ। अब देखिए इसमें ये वाला ऑप्शन, ये वाला ऑप्शन, ये वाला ऑप्शन और ये वाला ऑप्शन, इन सभी ऑप्शंस में पॉजिटिव वर्ड्स दिए हैं, निगेटिव वर्ड किसी में भी नहीं है। निगेटिव वर्ड केवल डी में है। और कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से भी यहाँ पर फॉल्टी और फ्लॉड जो वर्ड्स हैं वो एकदम सही है। तो फर्स्ट में, इस फर्स्ट ऑप्शन में आपका आंसर होगा डी। आई होप आपको ये समझ में आया होगा और इसी तरीके से cloze test को आपको करना चाहिए, ठीक है। ही क्लेम्ड, ही क्लेम्ड मतलब पहले यहां पर हमने नाउन को यूज किया है चिदम्बरम को, और चिदम्बरम के लिए बाद में यूज किया है इसमें ही, ठीक है। He claimed that the government even ignored the advice of the chief economic adviser on many aspects of the GST, notably on the rates. देखिए बैंकिंग एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन आप करें तो आपको फास्ट रीडिंग की आदत आपको डालनी पड़ेगी। Fast reading along with comprehension, आपको तेजी से पढ़ना है और समझते हुए उसको पढ़ना है। तो यहाँ पर सेकंड लाइन का मतलब ये है कि उन्होंने आ, मतलब उन्होंने ये क्लेम किया है कि गवर्नमेंट ने, यानी बीजेपी गवर्नमेंट ने चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर की एडवाइस को भी इग्नोर किया, पर्टिकुलरली किस पर? पर्टिकुलरली रेट्स पर, जो जीएसटी के जो रेट्स हैं, जीएसटी के जो स्लैब्स हैं।
तो यहाँ पर ये पूरे, पूरा जो पैराग्राफ है, पूरा जो पैसेज है, इसका टोन क्या है? इसका टोन जो है वो क्रिटिकल है, क्रिटिकल टोन में ये लिखा गया है, क्योंकि इसमें mister mister Chidambaram is criticising the policy of BJP government. तो इसलिए इसमें क्रिटिकल इसका टोन माना जाएगा, क्योंकि इसमें एक व्यक्ति क्रिटिसाइज कर रहा है किसी दूसरे व्यक्ति की पॉलिसीज को। अब हम यहाँ पर देखते हैं that the that the Congress was the original proponent of the GST and it was first proposed by the UPA in 2006। यदि आप रीडिंग करते हैं तो आपको पता होगा दो दो ग्रुप्स हैं, एक है यूपीए यूपीए और एक है एनडीए। एनडीए के हेड इस समय जो मोदी हैं और यूपी के हेड कांग्रेस पार्टी का कोई लीडर है। तो इस इस तरीके से यहाँ पर ये ये बता रहे हैं कि इसका जो ओरिजिनल प्रपोनेंट था, ओरिजिनली जो प्रपोज किया था जीएसटी के जीएसटी के कॉन्सेप्ट को, वो 2006 में यूपीए गवर्नमेंट ने किया था। मतलब ये क्या बता रहे हैं यहाँ पर कि ये बीजेपी से बोल रहे हैं कि बीजेपी को इसका क्रेडिट नहीं ले, लेना चाहिए, क्योंकि इसका रियल जो ओरिजिनल प्रपोनेंट है वो कांग्रेस पार्टी है। कांग्रेस पार्टी ने सजेस्ट किया था कि जीएसटी का एक कॉन्सेप्ट होना चाहिए, इसमें इंटीग्रेटेड बिलिंग सिस्टम और इंटीग्रेटिंग इंटीग्रेटेड टैक्सेशन होना चाहिए। तो यहाँ पर ये डायरेक्टली और इनडायरेक्टली कांग्रेस पार्टी को एडमायर कर रहे हैं और बीजेपी को क्रिटिसाइज कर रहे हैं। ठीक है, अब यहाँ पर सेकंड में क्या आएगा, यदि आप सेकंड में देखें that the Congress was the original proponent of GST and it was first proposed by the UPA in 2006। ये एक्चुअली क्या है, ये दैट से जो शुरू हो रहा है ये क्या है, ये एक स्टेटमेंट है, या इसको आप बोल सकते हैं ये एक नाउन क्लॉज है। तो यहां पर आप क्या कर सकते हैं, एक तो ये बात बोली जा रही है इसमें कि that the Congress was the original proponent of the GST, मतलब कांग्रेस जो था वो कांग्रेस पार्टी जो थी वो ओरिजिनल प्रपोनेंट थी जीएसटी की, और जीएसटी को यूपीए गवर्नमेंट ने 2006 में प्रपोज किया था। एक तो ये बात बोली जा रही है, और कुछ कुछ करते हुए एक कुछ करते हुए इस बात को बोला जा रहा है। तो क्या करते हुए इस बात को बोला जा रहा है मैं अभी आपको समझा देता हूं। मार्किंग क्वालिफाइंग नहीं आएगा, रिफ्यूट का मतलब तो खंडन करना होता है, रिजेक्ट, यहां पर वो किसी चीज को स्टेट कर रहे हैं या किसी चीज को एम्फेसाइज कर रहे हैं और उसके बाद वो ये बात बोल रहे हैं। तो इसमें आपका जो सही आंसर होगा वो होगा अंडरलाइंग और एम्फेसाइजिंग। अब ये अंडरलाइंग और एम्फेसाइजिंग आईएनजी फॉर्म में क्यों आए हैं, क्योंकि ये प्रेजेंट पार्टिसिपल है, और प्रेजेंट पार्टिसिपल का मतलब होता है कि एक काम करते, मतलब दो काम उसमें साथ में होते हैं। जैसे यदि मैं बोलूं कि not taking much of your time I would like to say, मतलब आपका ज़्यादा समय ना लेते हुए मैं कहना चाहूँगा, मतलब मैं दो चीज़ें कह रहा हूँ एक बार में। एक बार एक तरफ मैं बोल रहा हूँ कि मैं ज़्यादा समय आपका नहीं लूँगा, और एक एक तरफ मैं बोल रहा हूँ कि मैं ये कहना चाह रहा हूँ। तो यहाँ पर प्रेजेंट पार्टिसिपल हम इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि वो एम्फेसाइज करते हुए इस चीज पर जोर देते हुए वो ऐसा बोल रहे हैं। एक तरफ वो जोर दे रहे हैं और एक तरफ ऐसा बोल रहे हैं, यानी दोनों काम एक साथ हो रहे हैं, इसलिए यहां पर प्रेजेंट पार्टिसिपल का प्रयोग हो रहा है।
और प्रेजेंट पार्टिसिपल में देखिए सारी वर्ब दी है इसमें, लेकिन अंडरलाइंग और एम्फेसाइजिंग वर्ड अप्रोप्रिएट क्यों है? क्योंकि मिस्टर चिदम्बरम इस बात पर जोर दे रहे हैं कि जीएसटी जो है ये कांग्रेस ने प्रपोज किया है और यूपीए गवर्नमेंट ने 2006 में इसको लॉन्च किया था। ठीक है, यदि आप इग्नोरिंग लिखेंगे, रिजेक्टिंग लिखेंगे, रिफ्यूटिंग लिखेंगे तो ये तो नेगेटिव वर्ड है। इसका मतलब तो ये हो जाएगा कि जीएसटी को कांग्रेस पार्टी ने रिजेक्ट किया या रिफ्यूट किया या इग्नोर किया, तो ये तो नेगेटिव हो जाएंगे पूरे तरीके से। तो रिफ्यूटिंग, रिजेक्टिंग और इग्नोरिंग तो पूरे तरीके से गलत वर्ड होंगे, और मार्किंग और qualifying out of context words हैं। अब आपके पास कौन से वर्ड्स बचे? अंडरलाइंग और एम्फेसाइजिंग। एक्सेंचुएटिंग का मतलब हाईलाइटिंग करना, किसी चीज को हाईलाइट करना होता है। तो यहां पर क्वेश्चन नंबर इसमें सेकंड में आपका जो आंसर होगा वो होगा E, A B C D E, E इसमें आंसर होगा। Emphasizing that the Congress was the original proponent of the GST and it was first proposed by the UPA in 2006, the four-time finance minister said experts should be given a free hand in overhauling the indirect tax structure. देखिए दो तरीके के टैक्स स्ट्रक्चर होते हैं, एक होता है डायरेक्ट टैक्स जिसमें इनकम टैक्स आता है, और जीएसटी पूरा आता है इनडायरेक्ट टैक्स में। इनडायरेक्ट टैक्स का मतलब ये है कि पहले हम शॉपकीपर को टैक्स देते हैं और फिर शॉपकीपर हमारे बिहाफ पर गवर्नमेंट को टैक्स देता है। इनकम टैक्स में हम डायरेक्ट गवर्नमेंट को अपनी इनकम का टैक्स देते हैं, तो income tax is a kind of direct tax and GST is a kind of indirect tax. ठीक है, तो इसमें चिदम्बरम बोल रहे हैं कि experts should be given a free hand. Expert जो हैं जीएसटी के, जो टैक्स स्पेशलिस्ट हैं, उनको फ्री हैंड दिया जाना चाहिए ताकि वो इनडायरेक्ट टैक्स स्ट्रक्चर को पूरे तरीके से ओवरहॉल कर सकें, पूरी तरीके से इसको मॉडिफाई या पूरी तरीके से रिफॉर्म कर सकें। ठीक है, ओवरहॉल आपने सुना होगा, ओवरहॉल एक सिंपल सा वर्ड है, जैसे जैसे हम अपनी बाइक की या गाड़ी की ओवरहॉलिंग कराते हैं, मतलब उसको पूरे तरीके से उसको रिफॉर्म करते हैं या चेंज करते हैं। Mister Fixes have been at work in reforming the GST. As the original proponent of the GST, the Congress Party hopes that the task of thoroughly overhauling the GST will be to experts, he said. अब थर्ड में देखिए, जैसा कि मैंने आपको बेसिक गाइडलाइंस बताई थी इसकी, कि यहां पर आपको प्रपोजिशंस देखने हैं। यहां पर लिखा हुआ है will be. Will be का मतलब यह है कि ये पैसिव वॉइस कंस्ट्रक्शन है और यहां पर आपको वर्ब की थर्ड फॉर्म चाहिए, और वर्ब की थर्ड फॉर्म ऐसी चाहिए जो इस टू के साथ मैच करे। ठीक है, इस टू के साथ मैच करे। टू के साथ मैच करने वाला कौन सा वर्ड है इसमें आप देख सकते हैं यहां पर, और यहां पर वो कॉन्टैक्ट कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से भी वो वर्ड सही होना चाहिए। Thoroughly overhauling the GST will be assign to experts, मतलब चिदम्बरम होप कर रहे हैं, चिदम्बरम ऐसी उम्मीद कर रहे हैं कि जीएसटी को, जीएसटी की ओवरहॉलिंग का काम जो है वो एक्सपर्ट्स को दिया जाना चाहिए। असाइन का मतलब होता है दिया जाना। असाइनमेंट आपने सुना होगा, स्कूल में बच्चों को असाइनमेंट मिलते हैं, तो असाइंड टू का मतलब है कि उसको दिया जाना उस चीज को। और इसी से मिलता जुलता वर्ड है इंटरेस्टेड।
मतलब उस, उसके, उसको, उस पर हम ट्रस्ट कर रहे हैं, इसलिए उसको वो रिस्पॉन्सिबिलिटी हम दे रहे हैं। इंट्रस्टेड का मतलब ये होता है। और असाइन, तो इन दोनों ही वर्ड्स के साथ, पर्टिकुलरली असाइन वर्ड के साथ टू प्रपोजिशन जाता है, ठीक है। टू में ईडी लगा हुआ है जो कि विल बी के साथ जा सकता है, और असाइन जो है वो कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से भी यहाँ पर सही है। तो असाइंड और इंटरेस्टेड यहाँ पर आपका सही आंसर होगा, ठीक है। इन्वेस्टेड और कमिटेड, वैसे कमिटेड के बाद भी टू आता है, लेकिन कमिटेड वर्ड यहाँ पर सही नहीं है। कमिटेड यदि सही है भी तो इन्वेस्टेड इसमें नहीं जाएगा, कमिटेड अलग सेंस में यूज, यूज होता है। डिवेस्टेड इन्वेस्टेड का उल्टा है। डेलीगेटेड मतलब किसी व्यक्ति को कोई, कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी देना। कन्फर्ड का मतलब भी देना है। रेकन का मतलब मानना या सपोज करना है। तो यहाँ पर आपका इंटरेस्टेड और असाइन जो होगा वो एकदम सही आंसर यहाँ पर होगा, ठीक है। He also gave a number of suggestions for better implementation of the indirect tax regime, including bringing petroleum product under its, मतलब उसने, उन्होंने काफ़ी सारे सजेशंस भी दिए कि जीएसटी को आप अच्छे तरीके से और बेटर तरीके से किस तरीके से इंप्लीमेंट कर सकते हैं। और उन्होंने ये भी बताया कि पेट्रोलियम प्रोडक्ट को इसके अंदर लाना चाहिए। इसके अंदर लाना चाहिए का मतलब क्या है कि इसकी रेंज में लाना चाहिए, ठीक है। तो एम्बिट और रेंज ये दोनों सेम वर्ड हैं, ठीक है। पेरीफेरी मतलब एक जो गोला होता है, एक जो स्फीयर होता है, उसके चारों तरफ का जो मेजर होता है उसको हम पेरीफेरी बोलते हैं। पेरीफेरी, हैम, सर्कमफेरेंस, ये तीनों सेम वर्ड हैं। साइड नहीं होगा, ठीक है। कुछ वर्ड्स तो इसमें ऐसे हैं जो बिल्कुल ही आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट हैं, तो इसमें आपका जो आंसर होगा यहाँ पर ये होगा एम्बिट एंड रेंज, यहाँ पर फोर्थ में। He also gave a number of suggestions for better implementation of indirect tax regime, including bringing petroleum products under its range. The tax rates should be gradually reduced to a single rate. ये, ये क्या हो रहा है इस पैराग्राफ में? चिदम्बरम सजेशंस दे रहे हैं और जीएसटी के बारे में बोल रहे हैं और थोड़ा सा अपोज भी कर रहे हैं कि जीएसटी की पॉलिसी को। The tax rate should be gradually reduced to a single rate, मतलब अभी जो जीएसटी में अलग अलग स्लैब्स हैं, आपने सुना होगा अठारह परसेंट, अठारह, अट्ठाईस परसेंट, ठीक है। तो वो कह रहे हैं कि इसको ग्रेजुअली रिड्यूस करके एक सिंगल रेट इसका बनना चाहिए जीएसटी का। Single rate for truly merit goods and services that adds to the welfare of society. इसका क्या मतलब है? He said adding that a single rate must not exceed 18%. उन्होंने बोला है कि जो सिंगल रेट हो वो 18% से ज़्यादा एक्सीड नहीं करना चाहिए, 18% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और for truly merit goods and services, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि ऐसी सर्विसेज पर कोई टैक्स नहीं होना चाहिए जो सोसाइटी वेलफेयर के लिए काम कर रही है, सोसाइटी समाज के कल्याण के लिए काम कर रही है। जो truly merit goods and services है उनको इससे एग्जेम्प्ट किया जाना चाहिए।
तो यहाँ पर जो सही वर्ड होगा वो होगा एग्जेम्पशन और एक्सेप्शन। हालांकि काफ़ी सारे वर्ड्स इसमें एग्जेम्पशन से रिलेटेड हैं, जैसे डिस्पेंसेशन का मतलब भी एग्जेम्पशन होता है, ठीक है, और इम्प्यूनिटी का मतलब भी एग्जेम्पशन होता है, लेकिन यहाँ पर आपको कॉन्टेक्स्ट भी देखना है। देखिए यहाँ पर एग्जेम्पशन और एक्सेप्शन इसलिए यूज होंगे क्योंकि एग्जेम्पशन और एक्सेप्शन ये टैक्स रिलेटेड वर्ड्स हैं, और कॉन्टेक्स्ट इसमें, इस पूरे पैराग्राफ में जो कॉन्टेक्स्ट है वो टैक्स का कॉन्टेक्स्ट है, और टैक्स रिलेटेड वर्ड आपको यहाँ पर चाहिए। तो टैक्स रिलेटेड जो वर्ड है वो है एग्जेम्पशन और एक्सेप्शन। क्लियरेंस नॉर्मल वर्ड है, एमनेस्टी ऑफ, ऑफ एमनेस्टी को हम अलग सेंस में यूज करते हैं। एमनेस्टी का मतलब होता है माफ करना, इसको ऑर्गेनाइजेशंस यूज करते हैं, ठीक है। रिबेट हम शॉपिंग के सेंस में यूज करते हैं जब हम कोई खरीदारी करते हैं। तो सारे वर्ड्स अलग अलग सेंस में यूज करते हैं हम। रिलीफ, रिलीफ हम जैसे सब्सिडी के सेंस में यूज करते हैं। तो यहाँ पर आपको वर्ड्स जब आप चूज करें तो उसका कॉन्टेक्स्ट भी आपको देखना होता है। तो यहाँ पर एक्सेप्शन जो है ये आपका सही वर्ड होगा, ठीक है। तो इस तरीके से इसमें सी इसमें आपका सही आंसर होगा। इस तरह के पैसेज बैंकिंग एग्जाम के लिए तो ये काफ़ी सूटेबल पैसेज है, लेकिन इस तरह के पैसेज ssc एग्जाम्स में भी पूछे जा सकते हैं, ssc और दूसरे सभी एग्जाम्स में। तो ये एक जनरल पैसेज है और इस तरह के पैसेज आपसे बैंकिंग एग्जाम्स में और ssc एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो आई होप ये एक्सप्लेनेशन आपको समझ में आया होगा और इनकी मदद से आ, इसको एक बेस CLOZE TEST मानते हुए इसकी मदद से यदि आप इन tricks को और इन बेसिक गाइडलाइंस को अप्लाई करते हैं तो किसी भी CLOZE TEST को आप आसानी से एक्यूरेसी के साथ आप सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। और इस, इस वीडियो क्लास को ख़त्म करने से पहले मैं आपको एक बार फिर से इंडिकेट करना चाहूँगा कि मैं ब्लॉग्स लिखता हूँ examinee डॉट इन वेबसाइट पर, तो यहाँ पर ब्लॉग सेक्शन में जाके इन ब्लॉग्स को भी आप ज़रूर पढ़ें और इनसे भी आप ज़रूर फ़ायदा उठाएं। तो इस वीडियो क्लास में इतना ही, अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you.